सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और पाइए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस सीधे अपने mobile फ़ोन पे। दोस्तों, अगर आप अपने gmail account के password को चेंज करना चाहते हैं तो आज के वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको वो तरीका बताने वाला हूं जिससे कि आप अपने mobile फ़ोन से ही अपने gmail account के password को सिर्फ दो मिनट में चेंज कर सकते हैं। और दोस्तों, ये ट्रिक तभी काम करेगा अगर आपका gmail account आपके mobile फ़ोन में एडेड है, सिंक्ड है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अपने gmail account के password को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको जीमेल ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ आपको टॉप लेफ्ट कॉर्नर में थ्री लाइंस दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। थ्री लाइंस पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का मेन्यू ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको क्या करना है, इसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। नीचे देखिए सेकंड लास्ट ऑप्शन आपको मिलेगा सेटिंग्स, तो आपको सेटिंग्स ऑप्शन पे यहाँ क्लिक कर देना है। सेटिंग्स ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी जीमेल अकाउंट्स एडेड है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो जिस किसी gmail account के password को आपको चेंज करना है उस पर आपको क्लिक कर देना है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे सिर्फ एक जीमेल एड्रेस है, मैंने सिर्फ एक gmail account ऐड करके रखा हुआ है अपने फ़ोन में, तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ आपको मैनेज your Google account पे क्लिक करना है, जो कि सबसे ऊपर है। मैनेज your Google account पे क्लिक करके आप अपने गूगल अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं, password को चेंज कर सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको दोस्तों क्या करना है, आपको इसे देखिए लेफ्ट की तरफ स्क्रॉल करना है और आपको देखिए यहाँ पे एक टैब मिलेगा सिक्योरिटी, तो आपको सिक्योरिटी टैब पे यहाँ क्लिक करना होगा और आप अपने password को चेंज कर सकते हैं। सिक्योरिटी टैब पे आप क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और एक ऑप्शन आपको दोस्तों यहाँ पे मिलेगा जो कि मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे password, तो आपको password ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Password ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक पेज आ जाएगा जहां आपको अपने पुराने वाले password को टाइप करना है और वेरीफाई कर देना है। अगर आप अपने पुराने password को भी भूल गए हैं तो आपको अपने password को रीसेट करना होगा। उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को देख लीजिए। तो यहाँ पे मैंने पुराने वाले password को टाइप कर दिया। उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे नीचे क्लिक कर देना है और वेरीफाई कर देना है दोस्तों। इसके बाद देखिए कुछ इस तरह का स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पे आपको न्यू password टाइप करना है। जो भी password आप सेट करना चाहते हैं, नया password बनाना चाहते हैं, उसे आपको ऊपर न्यू password बॉक्स में टाइप करना है और नीचे आपको कंफर्म न्यू password बॉक्स में भी दोबारा से उसी सेम password को टाइप कर देना है और change password बटन पे नीचे क्लिक कर देना है और आपका password चेंज हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जो मिनिमम कैरेक्टर्स है वो आपको एट कैरेक्टर्स का password बनाना होगा। आप एक स्ट्रॉन्ग password बना सकते हैं including upper case letters, smaller case letters, numbers and special characters. तो देखिए यहाँ हमारा जो password है दोस्तों वो चेंज हो चुका है। कुछ इस तरह का स्क्रीन आ जाएगा और आपका जो गूगल अकाउंट का password है, जीमेल का password, वो चेंज हो जाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा है। अगर यूजफुल रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much for watching this video.